टाइटल और थंबनेल देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि आज हम कौन सी साड़ी को ड्रैप करने वाले हैं। इसे बोलते हैं हम reverse mermaid saree draping, ठीक है। एक मरमेड साड़ी ड्रैपिंग की मैंने काफ़ी सारी वीडियोस अपलोड कर रखी हैं ऑलरेडी, एंड ये ना हम reverse mermaid आज साड़ी को ड्रैप करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको तो पता ही है सबसे पहले हमें क्या करना होता है, इस तरीके से कमर में अपनी साड़ी को इस तरीके से टक करना होता है, ठीक है। टकिंग करने के बाद में हमें क्या करना है, टकिंग करने के बाद हम मेज़रमेंट करेंगे कि हमें कितना पल्ला और कितने में प्लेट्स बनानी है, ठीक है। तो देखिए आप, मैं इस तरीके से सबसे पहले मेज़रमेंट कर लूँगी। सो मैं यहाँ पे ना थोड़े से फ्लफ़ी करके प्लेट्स बना रही हूँ और प्लेट्स बनाने के बाद में मैंने पल्ले को इस तरीके से मेज़रमेंट किया है कि मुझे कितना पल्ला चाहिए, ठीक है। क्योंकि ना इसमें थोड़ा लॉन्ग पल्ला चाहिए होता है, काफ़ी सारा घुमा के हमें इसको टकिंग करना होता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी हम बना लेंगे प्लेट्स। प्लेट्स हमेशा थोड़ा सा कपड़ा छोड़ के प्लेट्स बनाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और प्लेट्स अगर कपड़ा छोड़ के बनाएंगे तो सारी प्लेट्स आप देख सकते हैं वन बाय वन करके सारी अपने आप ही बनती चली जाएंगी। सो यहाँ पे ऊपर वाली प्लेट्स एकदम से बन गई हैं, बट जो नीचे का फैब्रिक है उसमें ना ज़्यादा ही कुछ हैंडवर्क है, कढ़ाई है, इसलिए वहाँ पे ना एकदम से सेट नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो बाकी ऊपर आप देख सकते हैं प्लेट खुद ब खुद बन गई है। अगर आप कोई सॉफ्ट मटेरियल वाला कपड़ा लेंगे, ठीक है, तो वो उसमें आप खुद ब खुद प्लेट देखेंगे कि खुद ब खुद बन जाएंगी, ठीक है। सो अभी ना साइड में जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक बचता है उसको इस तरीके से इस तरीके से अंदर हम टकिंग कर लेते हैं, ठीक है। एंड अभी हम करेंगे प्लेट्स बनाएंगे, कंधे वाली प्लेट्स बनाएंगे, ठीक है। सो कंधे वाली प्लेट्स बनाने के लिए हमें क्या करना है, आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे बॉर्डर नहीं तो ज़्यादा चौड़ा है और नहीं ज़्यादा पतला है, यानी कि मीडियम साइज़ में बॉर्डर है इसका। तो आप देख सकते हैं मैंने बॉर्डर के बराबर ही सारी प्लेट बना ली है। अभी मैं यहाँ पे प्लेट को एडजस्ट कर लूँगी, ठीक है। तो प्लेट को एडजस्ट आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा सा फैब्रिक लेके हमें इस तरीके से एडजस्ट कर लेना है। कभी-कभी क्या होता है ना, हम एक बार में ही सोचते हैं कि पूरा का पूरा हम एक बार में ही इसको एडजस्ट कर लें, बट ऐसा नहीं करना चाहिए, हमें थोड़ा थोड़ा सा फैब्रिक लेके एडजस्ट करना चाहिए। अभी आप देखिए मैं कौन से शोल्डर पे मैंने इसको रखा है। वैसे जब हम सीधे पल्लू की साड़ी को ड्रैप करते हैं तो हम राइट शोल्डर पर रखते हैं, ठीक है, और, और उल्टे पल्लू की साड़ी को ड्रैप करते हैं तो लेफ़्ट शोल्डर पे रखते हैं। बट जब भी मरमेड साड़ी को ड्रैप करते हैं तो वो भी हम राइट शोल्डर पर ही रखते हैं ज़्यादातर, लेकिन यहाँ पे हमें राइट शोल्डर पर नहीं रखना है, हमें यहाँ पर लेफ़्ट शोल्डर पर रखना है, ठीक है। मैंने यहाँ पे लेफ़्ट शोल्डर पर प्लेट को रख लिया है। अभी हम प्लेट को वन बाई वन करके साड़ी को सेट कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि अगर हम ऐसे ही पिन लगा लेंगे ना तो प्लेट बल्कि दिखेंगी और लुक अच्छा नहीं आएगा। तो आपको सबसे पहला काम क्या करना है, आपको इस तरीके से छोटी-छोटी प्लेट बना के, ठीक है, थोड़ा थोड़ा सा कपड़ा लेके इस तरीके से सेट कर लेना है। इससे क्या होगा, प्लेट सारी एडजस्ट हो जाएँगी और अच्छे से बन जाएँगी, ठीक है। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने प्लेट्स बना ली हैं एंड अभी मैं यहाँ पे पिन से सिक्योर कर लूँगी। पिन से सिक्योर करने के बाद में थोड़ा सा फैब्रिक और लेके हमें फ्रंट में इस तरीके से भी प्लेट को सेट कर लेना है। अगर हम, आपको पता ही होगा, अगर हम ऐसे ही सेट कर लेंगे, यानी कि इसी तरीके से पल्लों को सेट कर लेंगे तो वो अच्छा नहीं दिखेगा। हमें ना हर एक छोटी से छोटी चीज़ को सेट करना होता है, आप देख सकते हैं। और अभी आप क्या देखेंगे कि जो मैंने पल्ला यानी कि पल्ले को बनाया है, वो ऊपर वाला जो है ऊपर वाला बॉर्डर वो इस तरीके से आ रहा है कुछ, ठीक है। तो आपको इस तरीके से ही करना है, ठीक है। सो आपको इस तरीके से ही करना है। एंड आप जब इस तरीके से दोबारा कमर में लेके आएँगे तो ऊपर से आपको पिन नहीं लगानी है, आपको ना प्लेट के अंदर ला करके, प्लेट के अंदर थोड़ा सा इस तरीके से बॉर्डर करके तब यहाँ पे आप पिन लगा सकते हैं, क्योंकि इससे क्या होगा ना, लुक काफ़ी अच्छा आएगा, प्लेट भी दिखेंगी और देखने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे पिन लगा ली है। यहाँ पे मैंने ना प्लेट में पिन नहीं लगाई है। सो आप देख रहे होंगे इस तरीके से मैंने यहाँ पे किया है और काफ़ी अच्छा लुक आने वाला है, ठीक है। वीडियो में एंड तक बने रहिए। एंड जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काफ़ी सारे लोग हैं जो वीडियो डेली देखते हैं बट ना तो लाइक करते हैं ना ही उन्होंने सब्सक्राइब कर रखा है। तो यार मैं वीडियोस बनाती हूँ एंड आप लोग देखते भी हो तो आप लोग पसंद भी करते हो वीडियो को, तो आप लोग प्लीज़ लाइक तो कर दिया करो। तो लाइक करोगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा कि हाँ आपने वीडियो को लाइक किया। अगर वीडियो पर ज़्यादा लाइक होते हैं तो अच्छा लगता है देखने में भी और मुझे भी बहुत अच्छा लगता है कि हाँ आपने मेरी वीडियो को पसंद किया। सो प्लीज़ आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट है, आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करो ज़्यादा से ज़्यादा। एंड जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पीछे वाले पल्ले को इस तरीके से सेट किया था, बट मैंने आगे करके सेट किया था, इसलिए पोर्स में ना थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक में झोल आ गया था, ठीक है। तो मैंने ना पीछे ही सेट करके इस तरीके से मैंने यहाँ पे पिन लगा लिया। सो आप देख रहे होंगे लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छा आया है। एक तो बॉर्डर वाली साड़ी है, इस तरीके की साड़ी है ना, बॉर्डर वाली साड़ियों में ना इस तरीके के लुक ज़्यादा अच्छे लगते हैं, जैसे सीधे पल्लो है, मरमेड स्टाइल है, और फ्री पल्ला तो हर किसी में भी अच्छा लगता है, बट बॉर्डर वाली साड़ियों में सीधा पल्ला और मरमेड स्टाइल में कुछ ज़्यादा ही अच्छा लुक आता है, क्योंकि बॉर्डर हर जगह से दिखता है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी लगता है, ठीक है।
तो आप देख रहे होंगे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक आया है। मुझे तो ये लुक बहुत अच्छा लगा एंड आई होप आपको भी अच्छा लगेगा एंड आपने काफ़ी सारी वीडियो को पसंद भी किया है। सो यहाँ पे कंप्लीट होता है एक साड़ी लुक, ठीक है। आप देख रहे होंगे ऊपर भी ऊपर भी बॉर्डर शो हो रहा है, नीचे भी बॉर्डर शो हो रहा है एंड कमर फिटिंग में भी बॉर्डर शो हो रहा है, ठीक है। बहुत अच्छा लुक आएगा अगर आप इस तरीके से कहीं शादी पार्टी में जाएंगे, ठीक है। पीछे से भी काफ़ी अच्छा लुक देगा इस तरीके का साड़ी लुक, ठीक है। तो कमेंट करके जाना, ढेर सारी कमेंट करना और ठीक है, बताना कि कैसी लग रही हूँ इस साड़ी में और नेक्स्ट साड़ी ड्रैप में मैं क्या लेके आऊँ, कौन सा साड़ी ड्रैप लेके आऊँ, कमेंट करके जाना, ठीक है। अच्छा लगा हो तो कमेंट करना, ठीक है, और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, इससे हमारी वीडियो आपके पास पहुंच जाएंगी वो भी सबसे पहले। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।